आज का हमारा वीडियो का टॉपिक है कि स्टॉक मार्केट में यूज़ किए जाने वाले सबसे सिंपल ऑप्शन स्ट्रेटजी को हम किस तरीके से हमारे मार्केट में यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए क्या होता है, Straddle स्ट्रैंगल ये सब लोग जानते हैं। बात ये आती है कि हमारे मार्केट में क्यों लोग इसको यूज़ नहीं कर रहे हैं, क्या एक रीज़न है जिसके कारण पता होते हुए कि ये हमारे लिए बेनिफिशियल हो सकता है लेकिन लोग उसको यूज़ नहीं कर पाते हैं। तो चलिए उन्हीं चीज़ों का डिस्कशन करेंगे और मैं इसमें सजेशन देना चाहूँगा कि येस, आप इसको Straddle वगैरह को यूज़ करके अगर आप ट्रेड करेंगे आपका बहुत ज़्यादा चांसेस रहेगा कि आप प्रॉफिटेबल रहो। मतलब बार बार यही मैं समझाने की कोशिश करता हूँ लेकिन लोग नहीं समझते हैं, फिर भी मैं बार बार कोशिश करते रहूँगा सो that क्या हो कि आप समझने की कोशिश करो कि इन सब चीज़ों का बेनिफिट क्या होता है। ठीक है, तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। मैं स्क्रीन पे ही आपको लेके चलता हूँ सीधा। देखिए अब जैसे ये निफ्टी का चार्ट है, ठीक है। अब निफ्टी ने मान लीजिए जो ओपनिंग दी हमारे 11 तारीख को जो ओपनिंग दी, खुलते ही कैसे हमको 5 मिनट के बाद एकदम नीचे गिर गया, 19,480 के पास आ गया। अब 480 के पास आप नोटिस करो तो उसके बाद वो वहाँ से 50-60 पॉइंट में ही मूवमेंट उसने दिया है, मतलब बहुत ज़्यादा मूवमेंट नहीं किया। सेम चीज़ अगर हम 10 तारीख को देखें तो 10 तारीख को तो चलिए आरबीआई की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, फिर भी 500 550 के हम ओपन हुए, पूरे दिन उधर ही रहे एंड हम रफली 550 के पास ही जाके एंड कर गए। सेम चीज़ यहाँ पे आप देखोगे 9 अगस्त को 19,550 560 के रेंज में स्टार्ट किए एंड 600 के पास जाके हमने एवरेज क्लोजिंग दे दी। फिर आपका 7 अगस्त को आप देखो तो 19,580 600 के रेंज में थे और वो 570 के पास हमने एवरेज क्लोजिंग दे दी। अब एक चीज़ आप नोटिस कर रहे हो कि मोस्टली मार्केट क्या कर रहा है, जहां ओपन हो रहा है उससे बहुत ज़्यादा मूवमेंट नहीं दे रहा है, या ओपन होने के 5 मिनट बाद मार्केट जहां है वहां से डे एंड में बैलेंस करके मार्केट कोशिश कर रहा है वहीं आ जाने का। ये पता है क्यों होता है? बेसिकली हो क्या रहा है कि मार्केट में कुछ लोग हैं या मैक्सिमम ट्रेडर्स जो हैं, मार्केट स्टार्ट होता है उसके 5-7 मिनट बाद से वो स्ट्रैडल्स राइड करना चालू कर देते हैं। Straddle क्या होता है? एक ही स्ट्राइक प्राइस का कॉल और पुट दोनों बेच देना। अब से फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूँ कि कॉल एंड पुट मैं दोनों बेच दूँ, इसको चलिए इसी को ओपन करते हैं। हाँ, 19,428 के पास मार्केट है तो मैं कॉल और पुट दोनों उसका बेच दूँ। तो अभी पुट का जो प्रीमियम चल रहा है 55 रुपीज़ चल रहा है एंड कॉल का प्रीमियम रफली 160 के आसपास चल रहा होगा या 120 130 के आसपास चल रहा होगा। मेरे को कंबाइंड प्रीमियम कितना मिला? रफली 170 पॉइंट्स। अब जैसे हम जो चार्ट जो देख रहे थे, तो अब हम जब चार्ट देख रहे हैं तो उसमें हमको क्या दिख रहा है? हमको यही दिख रहा है ना कि मार्केट पूरे दिन ओपन होने के बाद जो मूवमेंट करता है वो मैक्सिमम मूवमेंट कितना करता है, वो मैक्सिमम मूवमेंट भी करता है तो आपका 50-60 पॉइंट, एक बार 5 मिनट बीत गया, 9:20 हो गया, उसके बाद वो 50-60 पॉइंट ऊपर नीचे में ही पूरा दिन एंड कर देता है। तो उससे समझ में क्या आ रहा है, उससे समझ में ये आ रहा है कि मार्केट कोशिश करता है कि उसी रेंज के पास वो डे एंड करे, सो that जो Straddle राइटर जो सुबह सुबह राइट करके बैठे हैं डे एंड जाते जाते तक उनका दोनों side call and put side at least 10-10 point theta decay हो जाए और डे एंड पे वो 20 पॉइंट प्रॉफिट लेके घर जाए। तो ये ना कॉमन प्रैक्टिस हो गई है। एंड अभी हमारा मार्केट ना गिर भी रहा है ना नीचे तो वो 100-100 पॉइंट करके गिर रहा है, बढ़ भी रहा है तो 100-100 पॉइंट करके बढ़ रहा है, जो कि Straddle में आपको कुछ नहीं तो 20-25 पॉइंट डीके के चला जाएगा। अगर डे एंड पे अगर आप देखेंगे तो कुछ नहीं तो 15-20 पॉइंट आपका बना ही रहेगा। तो अभी काफ़ी लोग, क्योंकि अभी ना 200-200 पॉइंट एक दिन में 200 पॉइंट अप 300 पॉइंट डाउन या 300 पॉइंट अप 300 पॉइंट डाउन, ऐसे मूव्स कम आ रहे हैं, छोटे छोटे मूव्स आ रहे हैं। छोटे छोटे मूव्स में इस तरह की स्ट्रेटजी जो Straddle वगैरह है ये बहुत ईजी होती है, ईजी टू एग्जीक्यूट भी है, कॉल एंड पुट दोनों भेज दिया। काफ़ी लोग बोलेंगे कि सर हमारे पास तो देखिए option selling का पैसा नहीं है इसलिए हम ऑप्शन बाइंग ही करते हैं। देखिए बात सही है कि option selling का पैसा ज़्यादा लगता है, बट अगर आप देखोगे तो मान लीजिए 19,400 का CEP हमने दोनों किया है, ठीक है। अब हमने क्या किया, 200 पॉइंट दूर का एक बाई कर दिया और 200 पॉइंट दूर का ही एक दोनों साइड में कॉल एंड पुट दोनों साइड में हमने बाई कर दिया, ठीक है। तो अब हमारा प्रीमियम भी कम लग रहा है, अब हमारा मार्जिन भी कम लग रहा है। अगर हम नोटिस करके देखेंगे तो हमारा बहुत कम पैसे में ही रफली 61,000 में ही हमारा ट्रेड भी एग्जीक्यूट हो जा रहा है, राइट। तो जब हमारा ट्रेड एग्जीक्यूट ही हो जा रहा है, अभी प्राइजेस पे मजे है, प्राइजेस थोड़े से ऊपर नीचे होते रहेंगे क्योंकि वो है ना, क्या बोलते हैं इसको, आज सैटरडे है जब मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो ऊपर नीचे होता रहेगा, बट ओवरऑल देखिए 60,000 में भी हो जाएगा। अब मैक्सिमम ट्रेडर जो ट्रेड करने आते हैं ना वो 50-60,000 कैपिटल लेके ही आते हैं। एंड उसके बाद क्या होता है, वो बस सोचने में कि इधर करें उधर करें, ये सब चक्कर में थोड़ा अपना पैसा ज़्यादा डुबाने लग जाते हैं वो लोग, तो वो थोड़ा सा वहाँ रिस्की रहता है। लेकिन मोस्टली लोग इस से आते हैं, इतना कैपिटल लेके आते हैं ट्रेड करना। तो इनिशियली जब कोई स्टार्ट कर रहा है ना तो रिस्क फ्री, जिसमें रिस्क कम हो, उन स्ट्रेटजीज को यूज़ करके करें ना तो ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। अब जिससे ये तो मैंने पास पास के हेज लिए क्योंकि बहुत सारे ब्रोकर्स दूर का हेज अलाउ नहीं करते हैं, बट जैसे ये Shoonya टाइप का प्लेटफॉर्म हुआ जहाँ पे आप 1000 पॉइंट दूर का भी आप हेज बाई कर सकते हो, तो उससे क्या होगा, आपका मार्जिन बेनिफिट आपको मिलेगा और आपका मार्जिन के लिए जो कॉस्ट लगता है वो भी बहुत कम मिलेगा। तो मान लीजिए मेरे को अगर बाई करना है तो मैं 18,400 का PE by कर दूंगा हेज बनाने के लिए, तो मेरा मार्जिन का पैसा बच जाएगा, ठीक है। तो मेरा मार्जिन का पैसा बच जाएगा, 2 रुपये उसका कॉस्ट चल रहा है, तो उतना तो मेरे को डे एंड पे डीके हो ही जाना है, और प्लस इसका वैल्यू कुछ नहीं टूटने वाला, ठीक है। तो मैं मान लीजिए 19, हाँ इसको 20,000 का एक CE by कर देता हूँ, ठीक है। अब 20,000 का एक CE by कर दिया, तो कितना हो गया मेरा, अब दूर दूर का मैंने बाई कर दिया, हेज का कॉस्ट मेरा कितना जा रहा है, ज़्यादा नहीं जा रहा है मेरा हेज का कॉस्ट। अब मैं इसको डिलीट कर देता हूँ जो मैंने पास के हेज लिए, क्योंकि इसका प्रीमियम ज़्यादा लग रहा है तो मैं पास के हेज डिलीट कर दिए। अब पास के हेज डिलीट करने के बाद भी मेरा मार्जिन रिक्वायरमेंट थोड़ा सा भले बढ़ गया, 92,000 हो गया, क्योंकि मैंने बहुत दूर दूर का हेज लिया है। लेकिन अगर मार्जिन रिक्वायरमेंट कम करना है तो क्लोज हेज ले आएंगे, जितना दूर का आप हेज लेंगे उतना मार्जिन रिक्वायरमेंट बढ़ जाएगा। लेकिन डे एंड पे अगर मार्केट साइडवेज होकर इसी तरह 60-70 पॉइंट में बंद हो गया तो फिर क्या होगा कि आपका कॉस्टिंग नहीं लगेगा, मतलब सॉरी आपको 20-25 पैसा प्रॉफिट हो जाएगा और प्लस इसके प्रीमियम टूटेंगे नहीं ज़्यादा, तो आप नेट नेट प्रॉफिटेबल हो जाओगे। तो जनरली अगर मार्केट इसी तरह का रेंज करता रहा, डेली 50-60 पॉइंट 100 पॉइंट मूव करता रहा, तो आपको हमेशा आपको Straddle में कुछ डीके मिलता रहेगा। अब कभी कभी लोग बोलते हैं कि सर मार्केट ना खुलने के बाद 100 पॉइंट गिर गया, तो क्या कर सकते हैं आप कि जैसे 19,400 के बदले 100 पॉइंट गिर गया तो 19,350 का या 300 का Straddle हम कर सकते हैं, या 100 पॉइंट बढ़ गया तो 19,500 का या 450 का Straddle हम चेंज कर सकते हैं। इसको एग्जिट करेंगे, यहाँ का कॉल एंड पुट दोनों जो बेचा हुआ है उसको एग्जिट करेंगे एंड उसमें एंटर कर जाएंगे, जिसको Straddle की हम रोलिंग बोलते हैं या शिफ्टिंग बोलते हैं। हम बेसिकली एक स्ट्राइक प्राइस ऊपर या नीचे चले जाते हैं डिपेंडिंग कि मार्केट बिहेवियर कैसा है, तो उस हिसाब से हम ऊपर या नीचे चले जाते हैं ट्रेड्स में। तो बार बार हम एडजस्ट करते रहते हैं ऊपर के साइड या नीचे के साइड, डिपेंडिंग कि कैसा जरूरत हमें पड़ रहा है, तो वो आप करके कर सकते हो। तो उससे क्या होगा कि सुबह आपने मान लीजिए 7-8 पॉइंट डीके लिया, टुवर्ड्स एंड जहाँ पे मार्केट है उस हिसाब से आप 7-8 पॉइंट डीके ले लोगे, तो नेट नेट दिन के एंड पे आप अच्छा खासा डीके 15-20 पॉइंट का लेके घर जाते हो। एंड डेली के बेसिस पे अगर आप ट्राई करके देख लो, इससे ज़्यादा पॉइंट्स नहीं बनते हैं, मतलब बनते होंगे कभी कभी अच्छा दिन रहेगा तो 100 पॉइंट भी बन जाएगा, बट नॉर्मल डेज में आपके इतने 20-25 पॉइंट करके बनते रहेंगे, कंसिस्टेंटली बनते रहेंगे, तो आप पैसा कमा के जाओगे। तो वो चीज़ हो गई। तो मैं वही बता रहा था, आप काफ़ी लोग बोले सर हम जब Straddle शिफ्ट करेंगे तो हमारा brokerage लगेगा, ये लगेगा, तो कितना चार्जेस दें। तो देखिए Shoonya टाइप का जो प्लेटफॉर्म है ना, इसमें आपका brokerage कुछ नहीं लगता है, इसमें brokerage जीरो ही है और हर जगह जीरो है, सिंपल, मतलब जीरो मतलब सब चीज़ में जीरो। आप कोई भी चीज़ बाई सेल करो पूरा ही जीरो लगेगा, जो गवर्नमेंट चार्जेस है वही लगेंगे इनके, और मतलब अलग से कोई चार्जेस नहीं। और इक्विटी कमोडिटी आप कुछ भी करो तो आपको जीरो ही लगने हैं, राइट। तो वो एक अच्छा है। प्लस उसके बाद क्या है, ये बहुत सारे फीचर्स प्रोवाइड करते हैं अपने क्लाइंट्स को, and AI based stock trading का प्लेटफॉर्म भी प्रोवाइड करते हैं, जिसमें I know first के संग इन्होंने टाई अप किया है। और I know first क्या करता है, AI driven tool है, जिसके कारण वो नेक्स्ट 30 डेज का आपको आउटलुक बता देता है, अपसाइड का, डाउन साइड का, कौन से स्टॉक्स का क्या लग रहा है, उस हिसाब से लोग पोजीशंस अपने बना सकते हैं। एंड उससे क्या होगा कि आपको एल्गोरिथमिक ट्रेडिंग का एक बेनिफिट मिलेगा, प्लस आपको ये पता चल जाएगा कि हाँ ठीक है डेटा ड्रिवन है, हीट मैप्स पता चलेंगे कौन से स्टॉक्स लग रहे हैं ऊपर जाएंगे, कौन से स्टॉक्स नीचे जाएंगे। तो उसका एक बेनिफिट है। इसका एक नॉमिनल सब्सक्रिप्शन चार्ज भी है। अगर आप फर्स्ट मंथ ट्रायल करके देखिए, अगर लगता है कि हाँ यूज़ करने लायक है तो कर सकते हैं उसको यूज़। प्लस ये म्यूचुअल फंड्स, क्लियरिंग सर्विस सब प्रोवाइड करते हैं। एडिशनली जैसा मैंने बताया brokerage चार्जेस जीरो है, अकाउंट ओपनिंग फीस भी जीरो है, एंड ये अपने मतलब इनकी कंपनी के बारे में अगर आप देखेंगे तो ये ना काफ़ी पुरानी कंपनी है, कोई नई कंपनी नहीं है, तो वो भी आप देख सकते हैं चाहे तो। एंड काफ़ी पुरानी हो चुकी है कंपनी और अब तो इनके पास NSE, BSE, MCX सबकी मेंबरशिप है। प्लस काफ़ी लोग बोलेंगे सर टेक्निकल ग्लिच वगैरह हुआ, तो देखिए कुछ दिन पहले इनके यहाँ टेक्निकल ग्लिच हुआ था। इन्होंने क्या किया था ना, क्लाइंट्स को 3.5 करोड़ के आसपास पे आउट किया था। मतलब क्लाइंट्स के जो लॉसेज हुए थे इन्होंने बियर किए खुद से, और सब ब्रोकर्स की तरह नहीं कि हम कुछ नहीं कर सकते टेक्निकल ग्लिच में, आप का कोई उपाय नहीं है। तो काफ़ी अच्छी चीज़ है, मैं लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा, आप अकाउंट ओपन करके देखिएगा। अब आते हैं कि Straddle में अगर हमें एडजस्ट करना रहे तो हम और कैसे करेंगे। तो जैसा मैंने दिखाया ना कि दूर का हमने लिया तो हमारा मार्जिन रिक्वायरमेंट बढ़ गया है, लेकिन अगर इसी को हम क्वांटिटी डबल कर दें, ठीक है, तो अगर हम इसको क्वांटिटी को डबल कर देंगे, 2 रुपये 4 रुपये करके ही दे रहे हैं, बट हमारा मार्जिन रिक्वायरमेंट और कम हो जाता है। तो वो चीज़ भी है कि दूर के ऑप्शंस लोग ज़्यादा बाई कर लेते हैं, उसके अगेंस्ट सेल करते रहते हैं, सेल करते रहते हैं। 500-600 पॉइंट दूर में अगर आप जाते हो तो 2 रुपये 3 रुपये ही लगता है हेज का कॉस्ट। और दिन के, अच्छा ये प्रीमियम डिके भी नहीं होते हैं, ये ना लास्ट दिन तक भी 1 रुपया 1.5 रुपये बचा रहेगा, तो उसके कारण वो डिके भी नहीं होना है, और डिके जो होना है आपके एट the money पे होना है। तो अच्छा, एट the money का शिफ्टिंग कब करेंगे? मेरा मानना ये है कि जैसे हम जब चार्ट में चलते हैं, ठीक है, मान लीजिए हमने 19,450 का Straddle किया, ठीक है, तो शिफ्ट हम कब करेंगे? आइडियली हम शिफ्ट कब करेंगे? जब जैसे 19,450 के पास हमने Straddle जो बनाया है, जिसमें नीचे की तरफ भी है ऊपर की तरफ भी है। अब टोटल पॉइंट मान लीजिए मेरे को 170 पॉइंट मिलता है, ठीक है। अब वो जो 170 पॉइंट प्रीमियम है उसका हाफ ले लीजिए, तो 170 पॉइंट्स का प्रीमियम का हाफ कितना होगा? 85 पॉइंट। 85 पॉइंट ऊपर मूव करे या मार्केट नीचे मूव करे, आपको Straddle एडजस्ट करना पड़ेगा। मान लीजिए 430 के पास मार्केट है और 85 पॉइंट डाउन चला जाता है, तो फिर हम Straddle को 400 से शिफ्ट करके हम 350 पे चले जाएंगे। मान लीजिए 85 पॉइंट्स ऊपर चला जाता है मार्केट, तब क्या करेंगे? हम 19,400 पे जो Straddle लगा के बैठे हैं उसको हम 500 पे ले लेंगे। क्यों? क्योंकि 438 से अगर आप 85 पॉइंट देंगे तो 500 पे। तो हम इस तरह से Straddle शिफ्ट करते रहेंगे। जब Straddle हम जितना ज़्यादा शिफ्ट करेंगे उतना ज़्यादा हमारा डिके का प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगा। और शिफ्ट करना मतलब कॉल एंड पुट दोनों जो बाई से जो सेल है उसको स्क्वायर ऑफ करके बाई, एंड फिर उसके बाद उस स्ट्राइक प्राइस में आप वहाँ पे एंटर करें। तो इस तरीके से एडजस्टमेंट करना। मैं एडजस्टमेंट जनरली कब करता हूँ? जब मेरा जिस स्ट्राइक प्राइस पे मेरा राइट किया हुआ है उसका कॉम्बाइंड प्रीमियम, मान लीजिए 100 पॉइंट कॉम्बाइंड प्रीमियम है, तो अगर 50 पॉइंट मूव कर जाता है इंडेक्स वाला इंडेक्स, तो मैं फिर एडजस्ट करूंगा। तो अगर 100 रुपये कॉम्बाइंड प्रीमियम मेरे को मिला है, 50 रुपीज़ मूव कर गया तो मैं एडजस्ट करूंगा फिर। या फिर अगर मेरे को जैसे यहाँ पे इस केस पे 150 पॉइंट मिला तो 75 पॉइंट मूव करने के बाद मैं एडजस्ट करूंगा। तो इस हिसाब से कर करके मैं एडजस्टमेंट्स करता हूँ, और वो उतना एडजस्टमेंट में मैंने इफेक्टिवली देखा है कि आपका रिटर्न थोड़ा सा बेटर बन के आता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा।